Hello guys, once again welcome back to my YouTube channel. एक बार फिर से आप सबका हमारे इस RK civil services study point पर स्वागत है। तो इससे पहले हमने संसद का एक वीडियो कंप्लीट किया, उसमें आपको जो है प्री और मेंस के लिए पूरा डिटेल्स में समझाया गया था। आप लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट किए और लाइक किया, जिससे मुझे बहुत सपोर्ट मिला और आप लोगों ने इतना ज़्यादा अप्रिशिएट किया मुझे, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसीलिए हम जो है आज आपके लिए लेकर आए हैं संसदीय समितियां, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है इंडियन पॉलिटिक्स से। तो इससे हमेशा प्री और मेंस में हमेशा प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। मैंने BPSC का भी मेंस दिया, UPPCS का भी, तो उसमें मुझे यही लगा कि और प्री के हिसाब से भी ये इम्पोर्टेंट टॉपिक्स बन जाता है, हॉट टॉपिक्स है ये, तो इससे बहुत अधिक बार जो है प्रश्न आने की संभावना रहती है। एक चीज़ मैं आपको जल्दी से बताना चाहता हूँ कि हमारा जो चैनल है ये RK civil services at the rate R K civil services, आप Telegram पर भी हमसे जुड़ जाइए। यहाँ पे मैं आपको pdf दे दूंगा और आपको डेली का डेली बेस पे टेस्ट मिलता रहेगा, क्विज। आज जो टॉपिक पढ़ाया हूँ और कल जो है आपको इसी का टेस्ट मिल जाएगा। कल जो संसद पढ़ाया था उसका टेस्ट यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा, आप जा कर के टेस्ट दे सकते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं संसदीय समितियों के बारे में। तो देख लेते हैं संसदीय समितियां होती क्या हैं। वास्तव में संसद जो होता है ये विधायिका होती है। तो विधायिका का काम क्या है? विधानों का निर्माण करना, नए नए कानूनों को बनाना और उन कानून कानून सम्मत कार्य हो रहा है नहीं उसको देखना। फिर सरकार पर जो है नियंत्रण भी रखना है विधायिका का, क्योंकि हमारे यहाँ शक्ति संतुलन का सिद्धांत शक्ति संतुलन का सिद्धांत लागू हुआ है। और यहाँ पे न्यायपालिका, कार्यपालिका और व्यवस्थापिका तीनों जो विधायिका तीनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे को कंट्रोल करते हैं। तो सरकार विधान संसद के कार्यों को कम करने के लिए और कार्यों को विशेषीकरण प्रदान करने के लिए तथा जो है सरकार की कार्यकुशलता बढ़ाने के लिए, मितव्ययिता बढ़ाने के लिए संसदीय समितियों का गठन किया जाता है। कि जो संसद होता है उसका कार्यभार बहुत व्यापक होता है, तो उसको कम करने के लिए और विशेषज्ञतापूर्ण कार्य करने के लिए संसदीय समितियों की स्थापना की जाती है। हमारे संविधान में अनुच्छेद 105 के तहत संसदीय समितियों की शक्तियों और कार्यों का विस्तृत विवरण दिया गया है, ठीक है। और इन संसदीय समितियों का कार्य जो है किसके द्वारा निर्देशित होता है? पीठासीन अधिकारी द्वारा। पीठासीन अधिकारी आप जानते होंगे, लोकसभा के पीठासीन अधिकारी कौन होते हैं? लोकसभा अध्यक्ष होते हैं। और राज्यसभा कौन होता है आप लोग जल्दी से बताइए। हाँ, सभापति जी होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब इन समितियों के जो अध्यक्ष होते हैं वो सभापति द्वारा नाम निर्देशित होते हैं या उनका निर्वाचन होता है, ठीक है। और इनका ये समितियां अपना प्रतिवेदन किसको देती हैं? लोकसभा अध्यक्ष को, जो भी रहता है पीठासीन अधिकारी को, यानी संसद को जो है अपना प्रतिवेदन देती हैं ये समितियां, संसदीय समितियां। अब अगर हम देखें संसदीय समितियों को प्रकृति के आधार पर, on the basis of nature, तो पार्लियामेंट कमिटीज जो है दो, तीन प्रकार की होती हैं। वो मेन मेन हम लोग देख लेते हैं जो एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं, उसकी बात करते हैं हम लोग। तो पहले तो जो है प्रकृति के आधार पर समितियां दो प्रकार की होती हैं। एक होता है तदर्थ समिति, एडहॉक कमेटी, और दूसरा होता है अस्थायी समिति, ठीक है। तो तदर्थ या एडहॉक समिति क्या होती है? ऐसी समिति जो अस्थायी होती है, मतलब टेम्परेरी होती है, कुछ विशेष कार्य के लिए बनाई जाती है और वो कार्य समाप्त होने पर ये समितियां अपने आप समाप्त हो जाती हैं। जबकि अस्थायी समिति जो होती है, अस्थायी समिति का गठन जो है प्रत्येक एक वर्ष पर समय समय पर होता रहता है और इनकी प्रकृति परमानेंट होती है और ये निरंतरता के साथ काम करती रहती है, कंटिन्यूअसली काम करती रहती है। अब एक चीज और यहाँ पे आप देख लीजिए, ये कई बार प्रश्न पूछा गया है कि जो अस्थायी समितियां होती हैं उनमें जो अनुपात होता है, लोकसभा और राज्यसभा का अनुपात क्या होता है, वो सामान्य तौर पर लोकसभा और राज्यसभा का अनुपात दो अनुपाते एक होता है। जो अस्थायी समितियां होते हैं उनमें अनुपात कितना होता है? दो अनुपाते एक का अनुपात होता है। अब फिर हम लोग देख लेते हैं अब, अब जो है अस्थायी समिति में कौन-कौन सी आएंगी। अस्थायी समिति कई प्रकार की होती हैं, जैसे वित्त समिति हो गया, विभागीय समिति हो गया, नैदानिक दिन प्रतिदिन होने वाले कार्यों के लिए जो समिति बनती है, जांच समिति होती है, लेखा परीक्षा के लिए अलग समिति होती है, ठीक है, अस्थायी विभागीय समितियां होती हैं। तो ये सब। अब इसी में वित्त समितियों के अंतर्गत ही तीन समितियां हम लोग की, हम लोगों को पढ़ना है। लोक लेखा समिति जिसको जो है पीएसी कहते हैं, और फिर आता है प्राकलन समिति या आकलन समिति भी इसी को कई बार कहते हैं, और फिर तीसरी आती है उसको कहते हैं लोक उपक्रम समिति, या एक और नाम है इसका सरकारी उपक्रम समिति, या फिर कहें सार्वजनिक उपक्रम समिति। एक्चुअल में यहाँ पे जो है पब्लिक लिखा रहता है, तो पब्लिक लिखा रहता है, पब्लिक अंडरटेकिंग, ठीक है, ये पब्लिक अंडरटेकिंग के लिए ये जो समिति बनाई जाती है। तो ये पूछा जाएगा कि ये जो है तीनों समितियां किस समिति के अंतर्गत आती हैं, वित्त समिति, ये याद रखिएगा। अब हम लोग देखते हैं सबसे पहली जिसको हम लोग कहते हैं लोक लेखा समिति। It is very very important समिति है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है समिति है और संसद की। अब इसका गठन कब किया गया था? इसका गठन किया गया था दोस्तों भारत शासन अधिनियम 1919 आया था ना, तो 1919 के तहत जो है इसका गठन किया गया था।
और पहली बार जो है ये कब बना था? 1921 में बना था, ठीक है। अब अगर इन समितियों के चुनाव की बात करें तो जो संसदीय समितियां हैं इनका चुनाव कैसा होता है, निर्वाचन कैसा होता है, इनके सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता है, तो इनके सदस्यों का निर्वाचन होता है या फिर लोकसभा अध्यक्ष यानी पीठासीन अधिकारी इसको नाम निर्देशित भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इनका निर्वाचन जो है, निर्वाचन की पद्धति कौन सी है? चुनाव जो है एकल संक्रमणी, एकल संक्रमणी आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आधार पर होता है। एकल संक्रमणी अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के चुनाव जो है, अब देखिए दो प्रकार के चुनाव होते हैं। एक होता है प्रादेशिक निर्वाचन प्रणाली, प्रादेशिक निर्वाचन प्रणाली, टेरिटोरियल इलेक्टोरियल इलेक्टोरल मेथड, प्रादेशिक निर्वाचन प्रणाली। तो प्रादेशिक निर्वाचन प्रणाली में क्या होता है कि जो प्रत्यक्ष चुनाव होता है और जो ज्यादा वोट पाता है वही जीत जाता है, जो अधिक वोट पाता है वो जीत जाता है, सिंपल। इस, इस प्रणाली से चुनाव किसका होता है? लोकसभा सांसद का जो चुनाव होता है, विधानसभा और पंचायती राज, इन तीनों में किसके द्वारा चुनाव होता है, किस प्रणाली के द्वारा? प्रादेशिक निर्वाचन प्रणाली के द्वारा। इसमें प्रत्यक्ष वोटिंग होती है और जो अधिक वोट पाता है वो जीत जाता है। जबकि अप्रत्यक्ष चुनाव कौन सा है? तो ये है एकल संक्रमणी आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। इसमें क्या होता है, वरीयता देते हैं, जैसे राष्ट्रपति का चुनाव हो गया, ठीक है, उपराष्ट्रपति का चुनाव हो गया, विधान परिषद का चुनाव हो गया और साथ ही संसदीय समितियों का चुनाव हो गया, ठीक है, ये आप जान गए। फिर उसके बाद चुनाव के बाद अब देखते हैं इसकी संरचना। तो संरचना की अगर बात करें लोक लेखा समिति की, तो इसमें कुल 22 सदस्य होते हैं, 15 लोकसभा और 7 राज्यसभा से होते हैं। अब इसका कार्य कार्यकाल कितना होता है? एक वर्ष। सामान्य तौर पर इसका कार्यकाल एक वर्ष होता है, ठीक है। इसे आमतौर पर कैग का जो है मित्र और दार्शनिक भी कहा जाता है। इसकी बैठकों में जो है कैग यानी भारत के कंट्रोलर ऑडिटर जनरल, महालेखा एवं नियंत्रक, महालेखा परीक्षक एवं नियंत्रक इसकी बैठ, बैठकों में भाग लेते हैं, ठीक है। तो इसका मुख्य कार्य क्या होता है ये देख लेते हैं। इसका मुख्य कार्य होता है व्यय में अनियमितता की जांच करना, भारत सरकार के खर्चों और लेखा की जांच करना, कैग के रिपोर्ट के पर जांच करना, ठीक है। और जो है इस, इस समिति की अनुशंसाएं जो होती हैं वो कैसी होती हैं? परामर्शीय प्रकृति की होती हैं, मतलब इसको सदन मानने के लिए बाध्य नहीं है।
अब इसके निष्कर्षों के आधार, इसके निष्कर्षों पर अंतिम निर्णय लेने का अधिकार किसको होता है? संसद को होता है। मतलब लोक लेखा समिति जांच करी, अपनी रिपोर्ट जो है किसको दे देगी? सदन को दे देगी, लोकसभा अध्यक्ष को दे देगी। अब उस पर जांच कौन करेगा? संसद करेगा। और इसके परामर्शों को मानने के लिए वो बाध्य नहीं है, यही इसकी कमजोरी भी है। अगर आ जाएगा लोक लेखा समिति कमियां क्या है, तो ये इसकी परामर्शी प्रकृति होती है, ये भ्रष्टाचार के मामलों को उजागर कर सकता है लेकिन सजा नहीं दे सकता। तो बहुत अच्छे अच्छे कार्य किए हैं। अब ये समावेशी है क्योंकि इसमें लोकसभा राज्यसभा दोनों का प्रतिनिधित्व है। और इसका अध्यक्ष कौन होता है? सामान्यतः इसका अध्यक्ष जो है विपक्ष का नेता होता है, ठीक है, विपक्ष का नेता इसका अध्यक्ष होता है और उसको कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है, दिया जाता है, कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया जाता है, ठीक है। और इसके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। अब दूसरी दूसरी आ जाती है प्राक्कलन समिति या आकलन समिति। पहले तो ये जान लीजिए, इसको जो है लोक लेखा समिति की बहन कहते हैं, जुड़वा बहन कहते हैं। ऐसे मतलब प्रश्न पूछा गया है तो इस वजह से बताना पड़ रहा है। अभी एक और दूसरी खासियत ये है कि ये सबसे बड़ी समिति है। देखिए इसमें 22 सदस्य हैं, इसमें 30 सदस्य हैं, इसमें भी 22 सदस्य हैं। तो पूछेगा सवाल कि जो है सबसे बड़ी समिति कौन है, तो प्राक्कलन समिति। इसमें कुल 30 सदस्य होते हैं। और फिर यहाँ से फिर प्रश्न आएगा कि किस समिति में केवल लोकसभा के सदस्य होते हैं, तो आप देख रहे हैं प्राक्कलन समिति में 30 सदस्य होते हैं और वह केवल जो है लोकसभा से ही होते हैं। इनका चुनाव भी वही जो है एकल संक्रमणीय अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आधार पर होता है, ठीक है। और इसका गठन सबसे पहली बार जो है तत्कालीन जो वित्त मंत्री थे जॉन मथाई जी, 1905 50 में जो है इसका गठन हुआ था, 1950 में हुआ था। इसका कार्य क्या है? मितव्ययिता एवं कार्यकुशलता हेतु सुझाव देना। जो भी योजनाएं बन रही हैं, जो भी स्कीम हो रही है, जो खर्च सरकार कर रही है, उसके मित मितव्ययिता और कार्यकुशलता के लिए जो है सुझाव देता है ये। फिर तीसरी समिति आती है। तीसरी समिति है लोक उपक्रम समिति। तीसरी समिति क्या है? लोक उपक्रम समिति या सार्वजनिक उपक्रम समिति भी इसको कहते हैं। इसमें कुल 22 सदस्य होते हैं, 15 लोकसभा से और 7 राज्यसभा से होते हैं। लोक उपक्रम और इसकी जो है गठन, इसका गठन कौन किया था? तो इसका गठन कब हुआ था? 1964 में कृष्णा मेनन समिति के आधार पर इसका गठन किया गया था। लोक उपक्रम समिति का गठन किसके आधार पर किया गया था? 1964 में कृष्णा मेनन समिति के आधार पर इसका गठन किया गया था।
इसका कार्य क्या है? लोक उपक्रम के प्रतिवेदन एवं लेखा की जांच करना, ठीक है। और इसके अध्यक्ष क्या होते हैं? अध्यक्ष इसके भी जो है लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामित होते हैं। और ये एक चीज और जानने योग्य है कि मंत्री जो है इसका सदस्य नहीं बन सकता है। जो सरकार के मंत्री होते हैं वो इनके सदस्य नहीं बन सकते हैं, ठीक है। लोक लेखा समिति में भी है ये टॉपिक। तो अब हम आशा करते हैं आपको जो है संसदीय समितियों के बारे में पूरा पूरी चीजें जो प्री और मेंस दोनों के लिए आपको बता दिया गया है। हम आशा करते हैं कि इससे बाहर कोई भी प्रश्न नहीं आएगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि कल जो मैं टेस्ट लूंगा इस टॉपिक से, संसदीय समितियों और भारत का संवैधानिक विकास, उसको आप लोग बहुत अच्छे से करेंगे। आज कुल जो है 85 लोग टेस्ट दिए हैं, जिसमें से बहुत अच्छा लगता है उसमें गोल्ड, येलो और गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल मिलता है। तो आज के टॉप थ्री जो है खुशी यादव हैं, सौरभ हैं और, और एक लोग का भी नाम भूल रहा है तीसरे नंबर वालों का। तो ये लोग जो है इस बार के विजेता रहे हैं। अब आ-, अगली बार आप लोग भी टेस्ट में शामिल होइए, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ जाइए, पूरी तैयारी आपको कराई जाएगी। साइंस का भी वीडियो मैं बहुत जल्द अपलोड करने वाला हूँ और इसको देखते रहिए अच्छे से, टेस्ट के लिए तैयार रहिएगा। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you so much.